नमस्कार दोस्तों, welcome to Bit India channel. Bit India channel में आप सभी का स्वागत है। गाइज, आज के इस वीडियो में हम लोग एक ऐसे प्रोजेक्ट के बारे में जानेंगे जिसके बारे में जानने के बाद हो सकता है शायद आप उसको अपने पोर्टफोलियो के अंदर या फिर अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ज़रूर ऐड करें। तो दोस्तों, ये कौन सा प्रोजेक्ट है, क्या इसकी स्पेशलिटीज़ हैं, क्या कॉन्सेप्ट है, हम लोग इसके बारे में जानेंगे, पूरा डिटेल से बात करेंगे। प्लीज़ पूरे वीडियो को ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, कमेंट करके अपनी फीडबैक ज़रूर दीजिएगा एंड अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब करना एंड बेल नोटिफिकेशन को भी ज़रूर प्रेस करिएगा। दोस्तों, बिट इंडिया चैनल पर आपको crypto currency मार्केट के रिगार्डिंग जो भी न्यूज़ एंड अपडेट्स हैं वो फ्यूचर में और भी देखने को मिलेंगी। बहुत सारी न्यूज़ एंड अपडेट्स या फिर मार्केट में जो भी ट्रेंडी प्रोजेक्ट्स हैं या फिर कोई ऐसा प्रोजेक्ट जिसको आप सजेस्ट करना चाहते हो या फिर कोई ऐसा कॉइन जिसको आप सजेस्ट करना चाहते हो तो वो आप कमेंट सेशन के थ्रू बता सकते हैं। उसके बारे में आपके साथ मैं सेपरेट वीडियो शेयर करूँगा। So basically it's a fully dedicated channel for crypto currency and crypto market. So guys, यहाँ पर हम लोग शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। जिस प्रोजेक्ट के बारे में आपके साथ मैं बात करने जा रहा हूँ दोस्तों, इसका नेम है Frontier. हम लोग जानेंगे Frontier project के कॉन्सेप्ट के बारे में एंड इन दी एंड इसका क्या मिशन है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर लिखा है a chain agnostic DeFi aggregation layer. अगर मैं दोस्तों उसको सिंप्लीफाई करूँ तो बेसिकली इसका मतलब ये होता है मैटर नहीं करता हम और आप कौन सी ब्लॉकचेन को पसंद करते हैं ये एंड कौन से DEFI प्रोटोकॉल को यूज़ करते हैं। करंट सिनेरियो में मार्केट के अंदर जितने भी famous blockchain and famous DeFi protocol हैं उन सभी को सपोर्ट करना एंड यूज़र को फैसिलिटी प्रोवाइड करना कि एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर multiple DeFi application and blockchain को यूज़र एक्सेस कर सके, उनको मैनेज कर सके, ट्रैक कर सके एंड पूरी तरीके से उनका स्टेटस चेक कर सके। तो बेसिकली ये इनका काम है। तो करंटली दोस्तों ये बहुत सारी ब्लॉकचेन को सपोर्ट करते हैं जिसमें कि blockchain based token and NFTs को भी ये सपोर्ट करते हैं। तो दोस्तों सुनने में काफ़ी ये इंटरेस्टिंग लग रहा है और डीप से इसको जानने की कोशिश करते हैं, जैसे कि करंटली कौन कौन सी ब्लॉकचेन्स को एंड प्रोटोकॉल को ये सपोर्ट करता है। करंटली ये सपोर्ट करता है इथेरियम चेन को, बाइनेंस चेन को, band chain, Kava, Harmony, Cosmos network, ETC. And upcoming chain दोस्तों कौन कौन सी है, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, जैसे कि Solana, Elrond network, Polkadot, Kusama, StaFi, Edgeware and Frontier chain. तो काफ़ी ज़्यादा कुछ ये लोग लेकर आने वाले हैं, काफ़ी ज़्यादा काम कर रहे हैं। तो देखा जाए तो DEFI लवर्स के लिए एक अमेजिंग प्लेटफॉर्म ये होने वाला है। और कौन कौन से प्लेटफॉर्म्स को ये प्रोटोकॉल्स को सपोर्ट कर रहे हैं, जिसमें कि बी जेड एक्स है, मेकरडाओ, सिंथेटिक्स, कंपाउंड, इन सभी को सपोर्ट कर रहे हैं। और कौन कौन से यहाँ पर आने वाले हैं वो तो दोस्तों समय के साथ साथ हमें पता चलता जाएगा। लेकिन करंटली ये स्टेकिंग सपोर्ट कर रहे हैं मैटिक की, बैंड चेन की एंड कावा की। और फ्यूचर में आने वाले समय में ये Z R X, flex coin and Kyber DAO की स्टेकिंग सपोर्ट करेंगे। तो समय के साथ साथ दोस्तों ये स्टेकिंग इंक्रीज होती जाएंगी और भी प्लेटफॉर्म्स को ये लोग अडॉप्ट करेंगे। और दोस्तों जैसे कि यहाँ पर बताया गया है कि ये पोल्का डॉट के इकोसिस्टम के अंदर आने वाले हैं वाया स्टेफाई प्रोटोकॉल एंड जल्दी ये लोग बहुत ज़्यादा एफर्ट्स कर रहे हैं सीरम प्रोटोकॉल को भी अपने अंदर इंप्लीमेंट करने के लिए।
अब दोस्तों यहाँ पर हम लोग समझ लेते हैं इसके रोड मैप के बारे में, क्योंकि दोस्तों रोड मैप के बारे में भी जानना ज़रूरी है किसी भी एक प्रोजेक्ट के बारे में जानने के लिए कि फ्यूचर में कौन कौन सी इवेंट आने वाले हैं, जिससे कि आप उस पर फोकस रख सकें समय के साथ साथ। तो करंटली दोस्तों यहाँ पर हम लोग चल रहे हैं क्यू फोर ट्वेंटी ट्वेंटी में, जिसमें कि DEFI टैक्स मॉड्यूल रिलीज़ होने वाले हैं। यहाँ पर कुछ हद तक यहाँ पर रिलीज़ हो चुके हैं। Q one twenty one and Q two twenty one में इनके दो मेजर इवेंट हैं, जैसे कि test net and main net का रिलीज़ होना। आज के समय पे दोस्तों test net and main net ज़्यादा इनकी वैल्यू नहीं है, ज़्यादा हाइप नहीं होती है, लेकिन एक ये DEFI concept है, DEFI का प्रोजेक्ट है, तो इसलिए शायद थोड़ा बहुत इम्पैक्ट इसका इस पर पड़ सकता है, तो इस पर आप लोग फोकस रख सकते हैं, ठीक है। एंड यहाँ पर क्यू थ्री में यहाँ पर डिसेंट्रलाइज की मैनेजमेंट सिस्टम लेकर आने वाले हैं एंड क्यू फोर में Frontier चेन का गवर्नेंस सिस्टम, यानी कि अपना ये गवर्नेंस टोकन रिलीज करेंगे, जिसमें कि ऑन चेन यानी कि ऑन ब्लॉक चेन पर लोग, कम्युनिटी, कुछ भी ये लोग एफर्ट्स करने वाले हो या कोई भी डिसीजन लेने वाले हो तो उस पर वोट दे सकें जो भी इसके गवर्नेंस टोकन को होल्ड रखेंगे, ठीक है। तो गवर्नेंस में यहाँ पर ये लोग एक सिंथेटिक एसेट क्रिएट करेंगे जो कि जी फ्रंट के नाम से होगा और बेस्ड होगा बिल्कुल FRONT टोकन पर, ठीक है। जैसे कि करंटली FRONT टोकन है उसी की बेस पर होगा, लेकिन ये डिफरेंट एंड सिंथेटिक टोकन होगा जो कि यूज़ किया जाएगा गवर्नेंस वोटिंग सिस्टम के लिए on blockchain, on Frontier blockchain. अब हम समझते हैं दोस्तों FRONT टोकन के बारे में कि FRONT टोकन क्या है। बेसिकली दोस्तों FRONT टोकन Frontier का एक नेटिव टोकन है, जैसे कि हर प्रोजेक्ट का अपना एक नेटिव टोकन होता है और उस प्लेटफॉर्म पर जो भी Utilities हैं उनमें वो टोकन काम आ सके। तो Frontier की करंटली कौन-कौन सी Utilities हैं इसके बारे में हम लोग समझ लेते हैं, जैसे कि staking on Frontier chain, glasses transaction, Frontier incentivization protocol, liquidity provision यानी कि लिक्विडिटी प्रोवाइड करेंगे तो उसमें जो रिटर्न मिलेगा, स्टेकिंग रिवॉर्ड मिलेगा, वो FRONT टोकन के टर्म्स में मिलेगा। गवर्नेंस सिस्टम के लिए, एनएफटी एक्विजिशन एंड क्रिएशन के लिए। तो दोस्तों अच्छी बात यह है यहाँ पर एनएफटी का भी कॉन्सेप्ट इन लोगों ने ऐड किया है, क्योंकि एनएफटी की करंटली मार्केट में काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड है। एनएफटी को ये लोग सपोर्ट करते हैं, एनएफटी क्रिएशन को ये लोग सपोर्ट करेंगे और फ्यूचर में Frontier की अपनी खुद की एनएफटी मार्केट भी आएगी, जैसा कि इनके वाइट पेपर के अंदर और भी डिटेल में जाके मेंशन किया हुआ है। रेफरल सिस्टम में FRONT टोकन का यहाँ पर इंपॉर्टेंस है। डिफिलेशन वाया इंटीग्रेशन में यहाँ पर ये लोग इसको यूज़ करेंगे, जो कि एक business to business integration model है। एंड मोर इन माइंड में दोस्तों बताया है कि फ्यूचर में और कौन कौन सी ये यूटिलिटी लेकर आ सकते हैं FRONT टोकन के थ्रू। तो करंटली दोस्तों FRONT टोकन जो है वो मार्केट में लिस्टेड है, 0.3 डॉलर्स की वैल्यू है, टोटल सप्लाई 100 मिलियन है, करंटली सर्कुलेशन में 22.8 मिलियन टोकन्स हैं और बाकी के बचे हुए टोकन्स कहाँ हैं उसके बारे में दोस्तों आपको पता चलेगा जब आप इसके इकोनॉमिक मॉडल के बारे में चेक करेंगे। तो जब आप यहाँ पर क्लिक करते हैं आपके सामने दोस्तों एक स्प्रेडशीट ओपन हो जाती है, जहाँ पर इसके ओवरव्यू में आप देख सकते हैं पूरा कि सीड सेल में, प्राइवेट सेल में, early supporter and public sale में कितने कितने परसेंट की क्वांटिटी के वाइज एंड कितनी कितनी price के हिसाब से यहाँ पर टोकन सेल की गई थी।
जो यहाँ पर दोस्तों इनिशियल price थी वो थी 0.05 डॉलर और अप टू ये टोकन जा चुका है 71 सेंट्स तक। यानी कि जिन लोगों ने यहाँ पर सीड सेल में लिए होंगे उनको तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ होगा फोर्टीन एक्स का, और जिन लोगों ने यहाँ पर पब्लिक सेल में लिए होंगे उन लोगों को यहाँ पर प्रॉफिट हुआ होगा around eight x nine x के आसपास। एंड इसके साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर अनलॉकिंग शेड्यूल के बारे में यहाँ पर बताया हुआ है, जो करंटली 80 मिलियन टोकन्स हैं वो अनलॉक कैसे कैसे होंगे। तो टोटल 38 मंथ्स में यहाँ पर 80 मिलियन टोकन जितने भी बचे हुए हैं वो अनलॉक होंगे। एवरी मंथ यहाँ पर कुछ ना कुछ परसेंट टोकन्स यहाँ पर अनलॉक होते जाएंगे। करंटली मार्केट में जो सप्लाई है वो है 22.8 मिलियन। नेक्स्ट मंथ दोस्तों इसकी सप्लाई रहेगी 24.9 मिलियन एंड ऐसे करके स्लोली स्लोली ये इंक्रीज होते जाएंगे और जो भी टोकन लॉक्ड हैं वो अनलॉक होते जाएंगे। इसके बारे में दोस्तों पूरी डिटेल आपको चाहिए तो मैं वेबसाइट का ये वाला लिंक दे दूंगा, आप लोग यहाँ पर इस स्प्रेडशीट को आकर चेक कर सकते हैं। बाकी दोस्तों करंटली फ्रंट टोकन कौन कौन से एक्सचेंजेस पर लिस्टेड है, काफ़ी सारे एक्सचेंज पर लिस्ट हो गया है, इंक्लूडिंग वजीर एक्स पर, बाइनेंस पर लिस्टेड है, ओके एक्स पर, हुओबी पर, काफ़ी फेमस एक्सचेंजेस पर ये लिस्टेड है, तो कहीं पर भी जाकर इसको ट्रेड किया जा सकता है। अब हम दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कि इस Frontier application को, इस वॉलेट को हम लोग कैसे यूज़ कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पर जो मल्टीपल DEFI प्रोटोकॉल है उसको हम सिंगल वॉलेट के अंदर, सिंगल प्लेटफॉर्म में, सिंगल एप्लीकेशन के थ्रू कैसे यूज़ कर सकते हैं, किस तरीके का यहाँ पर प्रीव्यू आता है, किस तरीके का यहाँ पर इंटरफेस आता है, तो उसके बारे में हम लोग समझते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको ये एप्लीकेशन सिंपली डाउनलोड करना पड़ेगा। DEFI वॉलेट है जो कि इसके अंदर सभी तरीके एक्सेस आपको मिल जाएगा। एंड सिंपली हम जैसे एक वॉलेट क्रिएट करते हैं, सीड वर्ड्स हमें मिलते हैं, वैसे आपको बनाना होगा। तो जब आप इस वॉलेट को ओपन करते हो तो ये वॉलेट दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का आता है, ठीक है। यहाँ पर आपने सिंपली मल्टी कॉइन वॉलेट पर क्लिक करना होता है एंड आप यहाँ पर मल्टी कॉइन वॉलेट क्रिएट कर सकते हो अपनी कोई भी। यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपने सीड वर्ड्स आपको मिलेंगे जो कि आपको संभाल के रखने पड़ेंगे, ठीक है। यहाँ पर सीड वर्ड्स आएंगे, इनको आपने सेव कर लेना एंड उसके बाद इसको आपने कंफर्म कर लेना, तो आपका ये वॉलेट सिंपली लॉगिन हो जाएगा। तो करंटली यहाँ पर मेरे वॉलेट इस समय लॉगिन है जो कि एक डेमो वॉलेट है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर किस तरीके से एसेट्स को शो किया जा रहा है। यहाँ पर एसेट्स यहाँ पर कुछ इस तरीके से शो होंगे, जो भी आप यहाँ पर स्टोर करोगे वो सारे एसेट्स यहाँ पर शो होंगे। जैसे कि यहाँ पर जितने भी एसेट्स शो हो रहे हैं ये इथेरियम बेस्ड एसेट्स हैं, सारे के सारे इथेरियम बेस्ड टोकन हैं। एंड अगर मैं यहाँ पर ट्रेड की बात करूँ दोस्तों तो यहाँ पर trading Ethereum, USDT and USDT के टर्म्स में कर सकते हैं। ट्रेड से मतलब है दोस्तों यहाँ पर हम लोग स्वैपिंग कर सकते हैं। तो कौन कौन से टोकन लिस्टेड हैं यहाँ पर, ऑलमोस्ट सभी जितने भी DEFI बेस्ड प्रोटोकॉल हैं जिनको स्टेक किया जाता है और फेमस प्रोजेक्ट हैं वो सभी यहाँ पर लिस्टेड हैं और उन सभी को इथेरियम, USDC and USDT के साथ स्वैप किया जा सकता है, यानी कि ट्रेड किया जा सकता है। एंड ऐप्स में बात करें दोस्तों यहाँ पर तो कौन कौन से यहाँ पर, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया था कि कौन कौन से ऐप्स को सपोर्ट कर रहा है, तो यहाँ पर आवे, कंपाउंड एंड ईयन फाइनेंस को यहाँ पर ये सपोर्ट कर रहा है। एंड अगर हम, हम यहाँ पर स्टेकिंग की बात करें दोस्तों तो करंटली यहाँ पर स्टेकिंग मैटिक में, कावा में एंड जैसे कि इनकी वेबसाइट पर मेंशन था, तीन प्रोजेक्ट में यहाँ पर करंटली स्टेकिंग अवेलेबल है।
Matic Kava and band chain के बारे में, ठीक है। तो बैंड ये तीनों टोकन यहाँ पर स्टेक किए जा सकते हैं। जैसे करंटली यहाँ पर मैटिक का क्यों शो कर रहा है दोस्तों, मैटिक का इसलिए शो कर रहा है कि करंटली यहाँ पर मैटिक डिफ़ॉल्ट सेट है। अगर मुझे कावा चैन पर यहाँ पर स्विच करना है तो कावा चैन पर स्विच करने के लिए मुझे अपने वॉलेट में जाना पड़ेगा, चेंज वॉलेट पर क्लिक करना पड़ेगा एंड यहाँ पर कावा वाला जो वॉलेट आपको शो कर रहा है this one, ये इस पर आप जब सेलेक्ट करोगे तब आपको वहाँ पर शो करेगा कावा की स्टेकिंग, ठीक है। एंड बैंड पर जब क्लिक करोगे तो वहाँ पर आपको शो करेगा बैंड की स्टेकिंग। तो करंटली यहाँ पर मैटिक की स्टेकिंग में 27% का यहाँ पर दिखाया जा रहा है। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पर कोई भी स्टेक कर सकते हैं और हमें जैसे कि स्टेकिंग पे लगाना है तो मैं यहाँ पर किसी भी एक वैलिडेटर को सिलेक्ट कर लेता हूँ और कितने मैटिक में स्टेक पर लगा सकता हूँ वो यहाँ पर जैसे कि 87 मेरा बैलेंस शो कर रहा है तो इतने मैटिक में यहाँ पर स्टेकिंग पर लगा सकता हूँ। एंड मैं यहाँ पर अगर दोस्तों स्टेक पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर इस तरीके से ओपन हो जाता है। कंफर्म पर क्लिक करता हूँ तो कौन कौन से वॉलेट को ये सपोर्ट करता है दोस्तों वो यहाँ पर शो करेगा, जैसे कि trust wallet, Fortmatic, MetaMask, I am token. तो इनमें से कोई भी वॉलेट अगर हमारे फ़ोन में इंस्टॉल्ड है तो हम लोग उसके थ्रू यहाँ पर इसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि ट्रस्ट वॉलेट मेरे पास इंस्टॉल्ड है और मैं ट्रस्ट वॉलेट पर क्लिक करता हूँ तो ट्रस्ट वॉलेट पर रीडायरेक्ट हो जाएगा ऑटोमेटिकली एंड यहाँ पर जो ट्रांजेक्शन आएगी उसको कंफर्म करना पड़ेगा एंड जो भी नेटवर्क फीस होगी दोस्तों वो हमें पे करनी पड़ेगी, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो करंटली दोस्तों ये डेमो वॉलेट है तो इस पर मैं आपको नहीं करके दिखा सकता और फीस कट जाएगी लेकिन कोई फ़ायदा नहीं होगा। दोस्तों जैसे अभी हमने इन ऐप्स की एप्लीकेशन के बारे में बात करी थी तो यहाँ पर Aave, Compound and Yearn Finance के बारे में बताया हुआ है। तो इनके थ्रू हम लोग यहाँ पर इस आ, क्या कहते हैं DEFI की स्टेकिंग कर सकते हैं। जैसे कि आवे के थ्रू कौन कौन से यहाँ पर कॉइन्स लिस्टेड हैं जो कि आवे के साथ यहाँ पर कनेक्टेड हैं, तो वो सभी टोकन यहाँ पर शो करेंगे। यानी कि मुझे अगर आवे पर जाकर स्टेकिंग करनी है तो मुझे आवे के प्लेटफॉर्म पर जाने की ज़रूरत नहीं है, मैं डायरेक्टली Frontier के थ्रू यहाँ पर इन सभी टोकन्स को यहाँ पर एक्सेस कर सकता हूँ और सीधा डायरेक्टली यहीं पर स्टेकिंग कर सकता हूँ। तो ये काफ़ी दोस्तों प्लस पॉइंट है DEFI, जो भी लोग DEFI यूज़ करते हैं। ईएन फाइनेंस की अगर बात करें तो ईएन फाइनेंस का भी यहाँ पर ऑप्शन है। ईएन फाइनेंस में जितने भी ऑप्शन है यहाँ पर हमें U S D T DAI, N T U S D, तो वो सभी हम यहाँ पर स्टेकिंग कर सकते हैं और उनका यूज़ कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर हमें ट्रैकिंग की बात करनी है कि हम कैसे ट्रैक करें, तो जब आप पोजीशन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपकी क्या जो करंटली आपने स्टेकिंग कर रहे हो वो सब उसका क्या इस समय चल रहा है, पूरा ट्रैकिंग यहाँ पर आप लोग कर सकते हो अच्छे तरीके से। तो वो सब यहाँ पर शो करेगा। एन एफ टीज़ के बारे में आपको देखना है कि कौन कौन सी एन एफ टी आपके वॉलेट में है, तो वो यहाँ पर आप देख सकते हो। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और अगर फ्यूचर में यहाँ पर एन एफ टी की मार्केट आती है, इसका अडॉप्शन बढ़ता है, तो हम काफ़ी अच्छी ग्रोथ भी इस प्लेटफॉर्म के अंदर, इस प्रोजेक्ट में, इसके टोकन में हम लोग देख सकते हैं। सो गाइस ऑल ओवर ये है Frontier के बारे में। मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत कुछ यहाँ पर समझ में आया होगा और बाकी आप लोग कमेंट करके अपनी फीडबैक ज़रूर बताइएगा कि आपको Frontier कैसा लगता है, क्या आप सोचते हो उसके बारे में। सभी जेन्युइन ओपिनियन आप लोग अपनी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही है, जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए दोस्तों good bye, take care and see you soon.